तो क्या बेजान चीजों का आप पर असर पढ़ता है? हाँ, अगर आप पढ़ने देते हैं तब आप इस धर्ती पर एक मातर जीव हैं जिसे अपने जीवन को खुद गढ़ने की आजादी दी गई है इंसान इसी आजादी से दुखी है अच्छी किस्मत के लिए आप इसे अपनी जेव में रखिए अगर ये आपके उंगली पर होगी तो लोग सोचेंगे कि आप सर भारती समाज में जब लोगों को कोई परिशानी होती है मान लेते हैं कि कोई बिमार है तो तीन तरह के लोग होते हैं पहले वो जो अस्पिताल जाएंगे दूसरे वो जो मंदिरों की और भागेंगे और फिर तीसरे वो लोग हैं जो जो जोतिशी के पास जाएंगे तो हमें असल में शुरु से ही सिखाया जाता है कि बेजान चीज़े और हमारे आस्पास की चीज़े हमारे जीवन को कंट्रोल करने की ताकत रखती है मिसाल के लिए ये मिसाल के तौर पर मेरी मा ने दो-तीन साल पहले मुझे एक अंगूठी पहनने के लिए कहा था जिसमें एक रत्न लगा था मैंने आज भी पहनी हुई है तोकि मा ने कहा है आपको इसे उतारने की जरुत है वरने लड़के सोचेंगे अच्छी किसमत के लिए इसे अपनी जेब में रखिया अगर आपकी उंगली में होगी तो वो सोचेंगे कि आप देखिए मानव जीवन इस तरह से बना है खासकर इंसान का जीवन सभी जानवरों के लिए प्रकृति ने स्पष्ट रास्ता तै कर रखा है वो क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते उनका जीवन दो रेखाओं के बीच चलता है वो उससे नीचे नहीं जा सकते वो उससे उपर नहीं जा सकते उन्हीं के भीतर वो जीते हैं इसलिए वो इतने आश्वस्त दिखते हैं और वो शांती मय होते हैं जब उनका पेड भर जाता है तो वो पूर्ण शांत हो जाते हैं क्या आपने ये देखा है? हलो? क्या आप मेरे साथ बात कर रहे हैं या नहीं? क्या आप सबी जानवारों में देखते हैं कि जब उनका पेड भरा होता है तो वो शांती मय होते हैं लेकिन इंसान सोचते हैं या उन्हें सिखाया जा रहा है कि शांती जीवन का अंतिम लक्षे है एक भैस पेड भरा होने पर शांती से बैठती है और आपके लिए वो अंतिम लक्षे है, कितनी शर्म की बात है जो काम एक भैंस भर पेट घास खाकर या जो भी वो खाती है, उसे खाकर कर सकती है उसे आप अंतिम लक्षे की तरह मानते हैं क्या ये शर्म की बात नहीं है, मैं आपसे पूछ रहा हूँ लेकिन ये इसी तरह सिखाया जा रहा है, शांति आपके जीवन का चरम लक्षे है लेकिन अगर बुन्यादी चीज़ों पर आएं, अगर आप आज शांति पून नहीं है तो क्या आप आज भोजन का आनन ले सकते हैं? नहीं अपने जीवन में किसी भी चीज़ का आनन लेने के लिए, अगर परमानन में नहीं, तो कम से कम आपको शांति माय तो होना चाहिए तो मैं पूछ रहा हूँ कि क्या इसे आपके जीवन का पहला कदम होना चाहिए या आपके जीवन का आखरी कदम ऐसे लोग सिर्फ मरने पर ही शांति से होंगे अब, क्या दूसरी चीज़ों का हमारे उपर असर पढ़ता है? खास कर निर्जीव चीज़ों का रत्न और हीरे और वैसी चीज़ें और ग्रह भी देखिए पृत्वी की प्रकृती देखिए पृत्वी की प्रकृती का इस पर मौझूद जीवन पर कुछ खास असर होता है आप देखेंगे कि पूर्णिमा के दिन और अमावस्या के दिन कई जानवर कुछ खास तरीकों से सिर्फ इसले बरताव करते हैं क्योंकि वो इससे प्रभावित होते हैं आप जानते हैं पूरा महासागर उपर उठता है जब लाखों टन पानी से भरा महासागर उपर उठ पाता है तो जब आपके शरीर का 72 प्रतिशत हिस्सा पानी है तो क्या आपको लगता है कि ये बिलकुल उपर नहीं उठेगा ये उपर उठता है तो मुझे नहीं पता अगर आप इसके प्रती सचेतन हैं लेकिन भारत में ज्यादतर लोग जानते हैं सिर्फ भारत में ही नहीं कहीं भी जहां भी पागल खाने हैं वहां लोग इसके प्रती सचेतन हैं पूर्णिमा के दिन और अमावस्या के दिन लोगों के मन में अशान्ती का स्तर ज्यादा हो जाता है तो लोगों को लगता है कि आम आवस्या और पूर्णिमा से पागलपन होगा नहीं ये सच नहीं है अगर आप बहुत प्रेममे हैं तो पूर्णिमा के दिन आप ज्यादा प्रेममे बन जाएंगे यदि आप बहुत आनंद में हैं तो पूर्णिमा के दिन आप ज्यादा आनंद में हो जाएंगे अगर आप थोड़े संकी हैं तो आप ज्यादा संकी हो जाएंगे जो भी आपकी quality है वो उस दिन थोड़ी बढ़ जाती है तो जो लोग romantic हैं उन्हें पूर्णिमा का दिन चाहिए जो लोग ध्यान करना चाते हैं वो पूर्णिमा का दिन चाते हैं जो थोड़े पागल होते हैं वो पूर्णिमा का दिन नहीं चाते असल में यह आपके गुन को बढ़ा देती है बेशक आज एक दूसरे तरह का किताबी विज्ञान चल रहा है जो सिर्फ प्रयोक शाला में होने वाली चीज़ों को देखता है किसी दूसरी चीज़ पर ध्यान नहीं देता वो लोग कहते हैं कि ये सब बकवास है नहीं, अगर आप अपने शरीर पर ध्यान देते हैं तो बिना उपर देखे, बिना कैलेंडर को देखे आप खुद से जान जाएंगे कि पूर्णिमा कब है, हम आवस्या कब है अगर आप अपने सिस्टम पर परयाप्त ध्यान देते हैं क्योंकि आपके सिस्टम में खास बरताब देखता है लेकिन इंसान के साथ समस्या ये है या लोग इसे एक समस्या की तरह देखते हैं अगर आप किसी संभावना की पूरी खोजबीन नहीं करते तो आपकी द्रिश्टी में वो एक समस्या जैसे दिखती है एक समस्या हमेशा एक संभावना होती है, है न? आपको ये अच्छी नहीं लगी? जो एक संभावना है अगर आप उसकी खोजबीन नहीं करते अगर आपको ये एसास नहीं है कि संभावना क्या है तो वो आपको एक समस्या जैसी लगीगी तो क्या बेजान चीजों का हम पर असर पढ़ता है? हाँ, अगर आप पढ़ने देते हैं तब क्योंकि ये इनसान के विडंबना है कि आप जो हैं वो प्रकृती द्वारा तै नहीं किया गया है उसे आपके लिए खुला छोड़ दिया गया है आपके लिए खुला होने का मतलब है क्या आप इस धर्ती के एक मात्र जीव हैं जिसे अपने जीवन को खुद गढ़ने के आजादी दी गई है क्या ये छोटी बात है? ये लाखों वर्षों के विकास का नतीजा है कि एक कोशिका वाले जीव से शुरू होकर इन सभी जीवों के बाद इन करोडो रूपों के बाद आज यहां हम बैठे हैं ये एक मात्र जीव है जो अपने जीवन को जैसा चाहे वैसा गढ़ सकता है हर दूसरे जीव को प्रकृती के नियमों से जीना पड़ता है हम अपना जीवन खुद गर सकते हैं इसी आजादी से इनसान पीड़ा पा रहे हैं अगर आप अपनी गुलामी को भुगत रहे होते तो ये ठीक था अगर आप अपनी आजादी को भुगत रहे हैं तो आप एक आपदा हैं, है ना? आप अपनी दास्ता को भुगत रहे हैं आप किसी चीज में बंदे हुए हैं आप उसकी पीड़ा से रहे हैं ये समझ आता है लेकिन आप इसलिए दुखी हैं क्योंकि आप आजाद हैं ज्यादतर इनसान इसलिए दुखी हैं क्योंकि वो आजाद हैं वो हमेशा हर समय खुद को किसी इनसान या किसी चीज से बानने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि आजादी उन्हें डराती है क्योंकि आजादी एक मार्ग रहित रास्ता है आजादी एक खुला इलाका है कोई तेर एक नहीं है क्योंकि कोई तेर रास्ता नहीं है तो ज्यादा तर लोग आतंकित महसूस करते हैं लेकिन मानव जीवन में सबसे बड़ी चीज आजादी है कैसा नहीं है? इस संस्कृती में सबसे महतुपून इश्वर नहीं है, स्वर्ग नहीं है बलकि मुक्ती, मोक्ष, आजादी ही सबसे महतुपून है ये स्थापित हो चुका है कि आप जो भी करें, आपको मुक्ती खोजनी चाहिए आप अपने जीवन के साथ जो चाहे कर सकते हैं पर वो प्रक्रिया आपकी मुक्ती की ओर होनी चाहिए आपको हर दिन आजादी के उँचे से उँचे स्तर की ओर बढ़ना चाहिए वरना आपके जीवन का कोई फाइदा नहीं है क्योंकि आप जीवन की प्रक्रिया में उलज रहे हैं अगर आप स्वर्ग भी जाते हैं, तो वो भी एक उलजाव ही है देखे, मुझे यकीन है कि आपने IIT में एड्मिशन मिलने के पहले आप अब भी बॉम्बे लगा रहे हैं, ठीक है, मैं देख रहा हूँ आपके IIT में दाखेले से पहले, जब आपने अपना जो भी एंटरेंस टेस्ट या जो भी लिखा था केवल एक चीज थी कि किसने किसी तरह मैं अंदर पहुँचना चाहता हूँ मैं अंदर होना चाहता हूँ, क्योंकि ये स्वर्ग जैसा है, स्वर्ग में गुस्न जैसा चाहे जो हो जाए, मैं एड्मिशन चाहता हूँ, मैं सिर्व यही चीज चाहता हूँ अंदर पहुँचने के बाद, देखिए कितनी समस्या है मैं आपसे एक आसान सवाल पूछ रहा हूँ, इस धर्ती पर होते हुए क्या आपके पास कोई सबूत है, कि आप पहले से ही स्वर्ग में नहीं हैं और इसे बरबात कर डाल रहे हैं क्या आपके पास कोई सबूत है, मान लीजे कि आप इस सौर मंडल से ओड़कर बाहर चले गए और फिर पूरे सौर मंडल को देखा जो भी ये 12-14 ग्रह और उब्रह हैं, इन सभी के बीच, क्या प्रिथ्वी निश्चित रूप से एक स्वर्ग लोग जैसी नहीं दिखती? आया नहीं, तो आप पहले ही स्वर्ग में हैं और इसे बरबात कर दे रहे हैं, और अब आप एक दूसरे स्वर्ग को जाना चाहते हैं ये संस्कृति स्वर्ग को महत्व नहीं देती भगवान को महत्व नहीं देती केवल आजादी को महत्व देती है हम स्रिष्टी और स्रिष्टी करता से भी आजाद होना चाहते है मुक्ती, मोक्षी, चरम मूल्य है क्योंकि ये एक दार्शनिक मूल्य नहीं है ये एक धार्मिक मूल्य नहीं है ये ऐसी चीज है जिसके लिए हर जीवन लालसा कर रहा है बात सिर्फ इतनी है कि ज्यादतर इंसानों के पास दूर द्रिष्टी नहीं है तो वो इसकी लालसा खिष्टों में कर रहे है देखे लोग अभी जो भी चाह रहे है अगर उनके पास कुछ नहीं है तो वो कहेंगे अगर मुझे रोज 100 रुपए मिल जाएं तो शिव जी मुझे बस इतना ही चाहिए ऐसी प्रार्तना होती है 100 रुपए उपर से गिरे 100 रुपए ठीक है ठीक है ठीक है तीन दिन 100 रुपए मिले मैं इसे लेकर परिशानी में नहीं पढ़ना चाहता सद्गुरु के लिए 1000 रुपए कहां से गिर रहे हैं उनके पास कहां पर हैं नहीं नहीं 2000 रुपए गिरे आपने 1000 मांगे 2000 गिरे अद्बुट, शिव जी, शांदार 10 दिनों के बाद ओ केवल 2000 रुपए इससे कोई फर्क नहीं पढ़ता कि कितने पैसे मिलते हैं थोड़ा और थोड़ा और थोड़ा और चाहिए ना? ये पैसे के बारे में नहीं है लोगों को लगता है कि ये पैसे के बारे में लोग सोचते हैं कि ये दौलर, ताकत सुख, प्रेम, ज्ञान के बारे में नहीं, ये सभी अलग-अलग मुद्राएं हैं असल में आप विस्तार खोज रहे हैं क्योंकि आप घुटन महसूस करते हैं अगर हम आपको बहुत अधिक समय तक एक ही जगा पर रखें तो आपको घुटन महसूस होती है आप विस्तार चाहते हैं आप हर समय थोड़ा और अधिक होना चाहते हैं हाई ना? हमेशा थोड़ा और ज्यादा क्या आप कभी त्रिप्थ होंगे? आप नहीं आकाश गंगाओं की ओर देखेंगे तो इनसान के भीतर कुछ ऐसा है जो असीम रूप से विस्तार करना चाहता है इसका मतलब है कि आजाद हो जाना चाहता है और कुछ ने अगर इस पर सावधानी से गौर करें भीतर मوجود जीवन की प्रकृती को देखें तो ये एक असीम तरीके से विस्तार करना चाहता है एक मातर चीज जिसकी ये लालसा कर रहा है वो है असीम हो जाना इसका मतलब है कि ये आजादी चाह रहा है इसलिए संस्कृति में हमने सबसे ज्यादा महत्व मुक्ष को दिया जिसका मतलब है आजादी नकि स्वर्ग क्योंकि स्वर्ग बस एक दूसरी जगा है हो सकता है कि वो रहने की थोड़ी बहतर जगा हो लेकिन थोड़े समय बाद वह ही परिशानी होगी है ना